बच्चों नमस्कार। बच्चों हम लोग जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा में हिंदी भाषा पढ़ रहे हैं। बच्चों भाषा योग्यता में हम हिंदी भाषा को पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने बच्चों लगभग तीन भागों को पढ़ लिया है। बच्चों आज हम पढ़ेंगे भाग चार, और जो पढ़ रहे हैं बच्चों वो है अनुच्छेद, और देखेंगे भाग चार में महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों बिना देर किए। अनुच्छेद नंबर सात। बच्चों ध्यान से सुनिएगा। मेरे दादाजी के पास एक पालतू जानवर था जिससे वे अधिक समय तक दूर नहीं रह सकते थे। दादी माँ अधिकांश पक्षियों तथा पशुओं को सहन कर लेती थीं, लेकिन सरीसृप वर्ग के जीवों के प्रति उनकी सहन सीमा जवाब दे देती थी। दादाजी को यह जानना चाहिए कि उन्हें अजगर रखने की अनुमति मिलने की संभावना बिल्कुल क्षीण थी। वे सम असामान्य पालतू जीवों को खरीदने के से स्वयं को नहीं रोक पाते थे। उन्होंने बाजार में एक सपेरे को चार फुट लंबे अजगर के बच्चे के लिए, जिसे सपेरा वहाँ उत्सुक बच्चे एवं बच्चियों की भीड़ को दिखा रहा था, पाँच रुपए दिए। दादाजी ने अजगर को अपने कंधों पर लटकाकर भीड़ को आकृष्ट किया और उसे लेकर घर की ओर चल पड़े। बच्चों एक बार और अनुच्छेद को ध्यान से सुनेंगे। मेरे दादाजी के पास एक पालतू जानवर था जिससे वे अधिक समय तक दूर नहीं रह सकते थे। दादी माँ अधिकांश पक्षियों तथा पशुओं को सहन कर लेती थी, लेकिन सरीसृप वर्ग के जीवों के प्रति उनकी सहन सीमा जवाब दे देती थी। दादाजी को यह जानना चाहिए कि उन्हें अजगर रखने की अनुमति मिलने की संभावना बिल्कुल क्षीण थी। वे असामान्य पालतू जीवों को खरीदने से स्वयं को रोक नहीं पाते थे। उन्होंने बाजार में एक सपेरे को चार फुट लंबे अजगर के बच्चे को दिए, जिसे सपेरा वहां उत्सुक बच्चे एवं बच्चियों की भीड़ को दिखा रहा था। पाँच रुपए दिए। दादाजी ने अजगर को अपने कंधों पर लटकाकर भीड़ को आकृष्ट किया और उसे लेकर घर की ओर चल पड़े। बच्चों अब इस अनुच्छेद से प्रश्न पहला, दादी माँ सहन नहीं कर पाती थी। ऑप्शन है सभी पालतू जीवों को, दादाजी के जीवों के प्रति प्रेम को, सरीसृप वर्ग के जीवों को, पक्षियों को। दूसरा प्रश्न है बच्चों, दादाजी को जानना चाहिए था कि ऑप्शन एक, उन्हें पालतू जीव को रखने की इजाज़त नहीं मिलेगी, उन्हें अजगर को रखने की इजाज़त नहीं मिलेगी, पक्षियों के प्रति दादी माँ के रवैये को और कुत्तों से दादी माँ के डर को। तीसरा प्रश्न है बच्चों, दादाजी स्वयं को खरीदने से कभी रोक पाते थे। दादाजी स्वयं को खरीदने से कभी रोक पाते थे। घड़ियाँ, दादी माँ के लिए चीज़ें, सुंदर वस्तुएं, असामान्य पालतू जीव। चौथा प्रश्न है बच्चों, उत्सुक बच्चे और बच्चियां देख रहे थे। पहला ऑप्शन है सपेरे द्वारा प्रदर्शित अजगर को, दादाजी को, बंदर को, सपेरे के सांपों के संग्रह को। पांचवा प्रश्न है बच्चों, दादाजी ने अजगर को अपने कंधों पर लटका लिया और उसे चिड़िया घर ले गए, उसे घर ले आए। तो बच्चों चलते हैं प्रश्न के उत्तर की ओर और देखते हैं प्रश्न पहला का उत्तर क्या होना चाहिए। बच्चों प्रश्न पहला का उत्तर है, दादी माँ सहन नहीं कर पाती थी तो उसका उत्तर आएगा सरीसृप वर्ग के जीवों को। दूसरा प्रश्न है, दादाजी को जानना चाहिए था कि, इसका सही उत्तर होना चाहिए बच्चों, उन्हें अजगर को रखने की इजाज़त नहीं मिलेगी। तीसरा प्रश्न, दादाजी स्वयं को खरीदने से कभी रोक पाते थे या कभी नहीं रोक पाते थे? तो ऑप्शन आएगा, इसमें देख लीजिए बच्चों कौन सा ऑप्शन आना चाहिए। दादी माँ के चीज़ें हैं, घड़ियाँ हैं, सुंदर वस्तुएं हैं, सामान्य पालतू जीव। इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? असामान्य पालतू जीव। उत्सुक बच्चे और बच्चियाँ देख रहे थे, कौन सा ऑप्शन आएगा बच्चों? ध्यान से ऑप्शन को देखिए। उत्सुक बच्चे और बच्चियाँ देख रहे थे, इसका सही आंसर आएगा सपेरों द्वारा प्रदर्शित अजगर को। दादाजी ने अजगर को अपने कंधों पर लटका लिया और उसे चिड़ियाघर ले गए या उसे घर ले गए, तो इसका सही आंसर क्या आएगा बच्चों? उसे घर ले गए। बच्चों आइए देखते हैं अनुच्छेद नंबर आठ। राजू के पास दो कुत्ते थे, टॉम और जिमी। टॉम काले रंग का था और जिमी सफ़ेद। काला कुत्ता बड़ा जिंदा दिल था। वह हर वक्त घर में इधर उधर भागता रहता था और कभी मेज पोश खींचता तो कभी राजू के जूते छिपा आता तो कभी राजू की किताबें कहीं और रख आता। राजू की माँ टॉम को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी क्योंकि वह बड़ा शरारती था, लेकिन राजू अपने दोस्त कुत्ते को प्यार करता था। टॉम पूरे दिन दुम हिलाया करता और जो भी घर पर आता वह उस पर खुशी के मारे उछलता। सफ़ेद कुत्ता जिमी बिल्कुल दूसरी तरह का था। वह दिन भर सोता ही रहता, उसे हमेशा भूख लगी रहती और वह टॉम का खाना भी खा जाता। वह नाखुश नहीं रहता था, लेकिन कभी भी दुम नहीं हिलाता था। जब कभी वह कोई और कुत्ता देख लेता तो उसे झगड़ा मोल लेने के फेर में रहता। बच्चों, आपने अनुच्छेद अच्छी तरह से देख लिया है और सुन भी लिया है। अब आइए देखते हैं इनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, काला कुत्ता टॉम राजू के जूते उठा लाया क्योंकि? ऑप्शन एक, वह उसे पहनना चाहता था। ऑप्शन दो, वह चोर था। ऑप्शन तीन, वह उन्हें छिपाना चाहता था। और ऑप्शन चार, वह खेलना पसंद करता था। दूसरा प्रश्न है, राजू टॉम को चाहता था क्योंकि? पहला ऑप्शन, वह मेजपोश खींचता रहता था, उसकी माँ उसे बिल्कुल नहीं चाहती थी, वह जिंदा दिल और दोस्तबाज था, वह खुशी के मारे उछलता रहता था। तीसरा प्रश्न है बच्चों, टॉम अपने दुम यह दिखा यह दिखाने के लिए हिलाता रहता था कि ऑप्शन एक, वह बहुत खुश था। ऑप्शन दो, वह बहुत गुस्से में था। ऑप्शन तीन, उसके पास दुम है। और ऑप्शन चार, वह बड़ा शरारती है। प्रश्न चौथा है बच्चों, सफ़ेद कुत्ता टॉम से बिल्कुल अलग था क्योंकि ऑप्शन एक, घर में किसी के भी आने पर वह खुशी के मारे उछलने लगता था। ऑप्शन दो, उसे हमेशा भूख लगी रहती थी। ऑप्शन तीन, वह आलसी था और उसका व्यवहार दोस्ताना नहीं था। ऑप्शन चार है बच्चों, वह अपनी दुम हमेशा हिलाता रहता था।
प्रश्न पांचवा है, सफ़ेद कुत्ता जिमी जब भी किसी दूसरे कुत्ते को देखता, ऑप्शन एक, वह अपनी दुम हिलाने लगता, वह अप्रसन्न हो जाता, वह लड़ने को आमदा हो जाता, वह अपनी दुम नहीं हिलाता था। तो आइए बच्चों देखते हैं इनके सही उत्तर क्या होने चाहिए। तो पहले प्रश्न का उत्तर आना चाहिए बच्चों, काला कुत्ता टॉम राजू के जूते को उठा लाया क्योंकि। तो क्या आना चाहिए बच्चों, आप लोगों ने अनुच्छेद अच्छे से पढ़ लिया है, गद्यांश अच्छे से पढ़ लिया है, इसका सही आंसर भी आपने सोच लिया होगा। तो सही आंसर क्या होना चाहिए बच्चों, वह उन्हें छिपाना चाहता था। दूसरा प्रश्न है, राजू टॉम को चाहता था क्योंकि। आप लोगों ने ऑप्शन सुन लिया है बच्चों, सही आंसर क्या होना चाहिए आपके हिसाब से, जल्दी विचार करिए। सही आंसर होना चाहिए बच्चों, वह जिंदा दिल और दोस्तबाज था। देखते हैं प्रश्न तीसरा। प्रश्न तीसरा है बच्चों, टॉम अपनी दुम यह दिखाने के लिए हिलाता रहता था कि, चार ऑप्शन है बच्चों, ऑप्शन आप लोगों ने देख लिया है, उसका सही आंसर क्या होना चाहिए, वह बहुत खुश था। चौथा प्रश्न है, सफेद कुत्ता टॉम से बिल्कुल अलग था क्योंकि। चार ऑप्शन है बच्चों, आप लोगों ने ऑप्शन सुन लिया है और ऑप्शन आपको दिखाई भी दे रहा है स्क्रीन पर। सही आंसर का चुनाव करना है, जल्दी करिए बच्चों। उसे हमेशा भूख लगी रहती थी। अब चलते हैं बच्चों पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न है, सफेद कुत्ता जिमी जब भी किसी दूसरे कुत्ते को देखता, चार ऑप्शन आप लोगों ने ऑप्शन देख लिया है बच्चों, सुन भी लिया है, सही आंसर क्या होना चाहिए, वह लड़ने को आमदा हो जाता। तो इस तरह से हमने इस अनुच्छेद के सभी आंसर देख लिए बच्चों। चलते हैं अगले अनुच्छेद की ओर। बच्चों अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद नंबर नाइन। एक चोर ने फांस एक चोर ने फांसी पर लटकाए जाने से पहले कहा कि वह राजा से मिलना चाहता है क्योंकि उन्हें एक महत्वपूर्ण बात बतानी है। जब उसे राजा के पास ले जाया गया तो उसने कहा कि मैं ऐसे पेड़ उगाना जानता हूँ जो सोने के फल देते हैं। राजा और उसके दरबारी ये जानने को उत्सुक और व्यग्र हुए कि क्या चोर को कहीं बात सच हो सकती है। चोर ने कहा कि ऐसा वृक्ष तभी बढ़ सकता है जब उसका रोपण कोई ईमानदार व्यक्ति करे। इसके बाद उसने राजा को वृक्षारोपण करने के लिए कहा। न तो राजा, न उसका प्रधानमंत्री या उसके ईमान दरबारी ईमानदार निकले कि वृक्ष का रोपण कर सके। इसे स्पष्ट हो गया कि वे भी बेईमान थे, इसलिए राजा ने चोर को क्षमा कर दिया। अनुच्छेद को अच्छे से आप लोगों ने देख लिया बच्चों, पढ़ भी लिया और सुन भी लिया। अब चलिए देखते हैं इनसे संबंधित प्रश्नों को। पहला प्रश्न है बच्चों, राजा के दरबारी सोने के फल देने वाले वृक्ष के बारे में जानने को व्यग्र हो गए क्योंकि ऑप्शन एक, वे लालची थे। ऑप्शन दो, वे धनी बनना चाहते थे। ऑप्शन तीन, वे जानना चाहते थे कि क्या चोर सच कह रहा है। ऑप्शन चार, वे सब उसे झूठा सिद्ध करना चाहते थे। प्रश्न दूसरा है, चोर ने राजा से कहा कि ऐसा वृक्ष तभी बढ़ सकता है जब ऑप्शन एक, दरबारी उसे लगाए, दूसरा ऑप्शन राजा उसे लगाए, ऑप्शन तीन, वह चोर उसे लगाए और ऑप्शन चार, कोई ईमानदार आदमी लगाए। प्रश्न तीसरा, पेड़ लगाने को कोई तैयार नहीं हुआ क्योंकि ऑप्शन एक, कोई बेईमान नहीं था। ऑप्शन दो, सभी बेईमान थे। ऑप्शन तीन, राजा बेईमान था। ऑप्शन चार, चोर बेईमान था। प्रश्न चार है, इसलिए राजा ने चोर को क्षमा कर दिया। यहाँ क्षमा का अर्थ है, ऑप्शन एक मुकदमा किया, ऑप्शन दो, दंड दिया, ऑप्शन तीन, माफ किया, ऑप्शन चार, मना किया। प्रश्न पांचवा है बच्चों, अनुच्छेद के लिए उपर्युक्त शीर्षक होगा। पहला है चोर और राजा, दूसरा ऑप्शन है सोने के फल देने वाला पेड़, ऑप्शन तीन एक पेड़ और ऑप्शन चार है एक राजा की कहानी। आइए बच्चों देखते हैं इनके सही उत्तर को। पहला प्रश्न का उत्तर होगा बच्चों, राजा के दरबारी सोने के फल देने वाले वृक्ष के बारे में जानने को व्यग्र हो गए, क्योंकि वे जानना चाहते थे कि क्या चोर सच कह रहा है। प्रश्न दूसरा है, चोर ने राजा से कहा कि ऐसा वृक्ष तभी बढ़ सकता है जब, चार ऑप्शन है आपके सामने बच्चों, इसका सही उत्तर होगा कोई ईमानदार आदमी उसको लगाए। प्रश्न तीसरा है बच्चों, पेड़ लगाने को कोई तैयार नहीं हुआ क्योंकि कोई बेईमान नहीं था, सभी बेईमान थे, राजा बेईमान था, चोर बेईमान था। यहाँ पर आएगा सभी बेईमान थे, इसलिए राजा ने चोर को क्षमा कर दिया। तो यहाँ क्षमा का अर्थ है, चार ऑप्शन है बच्चों, इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? इसका सही आंसर होना चाहिए क्षमा मतलब माफ करना। अनुच्छेद के लिए उपर्युक्त शीर्षक होगा। आपने अनुच्छेद को अच्छे से पढ़ लिया है और आप पढ़िएगा, पढ़कर देखिएगा उसका सही ऑप्शन क्या होना चाहिए, सही शीर्षक क्या होना चाहिए। इसका सही आंसर बच्चों हमारे हिसाब से सोने के फल देने वाला पेड़। बच्चों इस अनुच्छेद के साथ ही आज का क्लास हमारा यहीं समाप्त होता है। बच्चों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बच्चों अगली क्लास में फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।